अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. Please share, comment and subscribe. आज saleha's dastarkhwan में बनने जा रहा है दाल फ्राई। जब हमारा मन कोई सब्ज़ी बनाने का ना हो तो हम ऐसी दाल बना के चावल और रोटी के साथ खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनती है। आइए चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। पहले हम अरहर की दाल को धुल के 10 मिनट के लिए भिगा कर रख देंगे। अब एक कुकर में हम दाल डाल लेंगे। अब उसमें एक चम्मच हल्दी और डेढ़ चम्मच नमक डाल के हम इसे उबाल लेंगे पाँच मिनट के लिए। अरहर की दाल जल्दी गल जाती है। अब एक कढ़ाई लेंगे, इसमें एक चम्मच देसी घी डालेंगे। आप घी की जगह तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर घी में दाल अच्छी लगती है। अब इसमें आधा चम्मच हींग डालेंगे। हींग से दाल का टेस्ट बढ़ जाता है। अब इसमें एक चम्मच ज़ीरा डालेंगे। अब हम तीन मिर्चा लेंगे और दो कटी हुई प्याज लेंगे। इसे हम कढ़ाई में डाल देंगे और अच्छी तरीके से इन सबको मिक्स कर देंगे। प्याज को हमें गोल्डन फ्राई करना है। जब प्याज हमारी गोल्डन फ्राई हो जाएगी तब हम इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसे हम अच्छी तरीके से मिला लेंगे। अब हम इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। इस बात का ख्याल रखिए कि जो बॉईल की हुई दाल है उसमें भी हमने नमक डाला है, तो ऐसा ना हो कि नमक ज़्यादा हो जाए। अब इसे अच्छे से चला लीजिए। अब एक बड़ा टमाटर काट के इस मसाले में डालेंगे। आप इसमें हरी मिर्ची भी काट के डाल सकते हैं। मैंने इसमें मिर्चा काट के नहीं डाला है क्योंकि मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ। देखिए हमारा टमाटर अब अच्छे से गल गया है। अब इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और इसे अच्छे से सब मिला देंगे। अब हम इसमें थोड़ी सी धनिया की पत्ती डालेंगे। धनिया की पत्ती डाल के इन सबको हम अच्छी तरीके से भूनेंगे। जितना हम मसाले को अच्छे से भूनेंगे दाल उतनी ही टेस्टी होगी। ये देखिए मसाला हमारा भुन गया है। अब उबली हुई सारी दाल हम मसाले में डाल देंगे। इसमें थोड़ी सी हरी धनिया डाल के पाँच मिनट दाल को हम और पकाएंगे ताकि दाल और मसाला सब अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए।
अब एक सर्विंग बाउल में हम दाल को निकाल लेंगे। आइए अब हम दाल का दूसरा तड़का तैयार करते हैं। उसे दाल पे डालने के बाद दाल का टेस्ट और बढ़ जाएगा। तड़का तैयार करने के लिए एक छोटा सा बर्तन लेंगे, उसमें आधा चम्मच हम घी डालेंगे और आधा चम्मच ज़ीरा डालेंगे। थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर डालेंगे। थोड़ी सी कटी हुई धनिया डालेंगे और चूल्हे को बंद कर देंगे ताकि हमारा मसाला जले नहीं। अब दाल के ऊपर से ये तड़का हम डाल देंगे। ये देखिए हमारी दाल फ्राई बनके अब तैयार हो गई है। अगर ये दाल फ्राई आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अल्लाह हाफिज़। Thank you for watching.